नमस्कार दोस्तों, वेलकम, आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। प्यारे बच्चों, मैं Sumit Goyal आप सबके लिए अगेन आज एक सीएचएसएल का पेपर लेकर आया हूं दोस्तों। Combined high secondary level exam notification बच्चों आउट है, बच्चे फॉर्म भर रहे हैं। उम्मीद करता हूं बेटा आपने भी फॉर्म भर दिया होगा। फेब और मार्च में आपका ये एग्जाम होने वाला है दोस्तों, और इस एग्जाम के लिए रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश, जीके सारे सब्जेक्ट आपके इक्वल वेटेज पे हैं। प्री और मेंस का एग्जाम भी होगा, यानी कि पहले की तरह बच्चों आपके सामने अब की बार सीजीएल की भांति प्री भी होगा और मेंस भी होगा। प्यारे बच्चों, इस पेपर में आपका सिलेक्शन हो, आप गवर्नमेंट जॉब को सिक्योर कर पाए, बेटा जरूरी है कि मैथ्स आपकी बहुत अच्छे से होनी चाहिए, कंप्लीट प्रैक्टिस बेटा आपकी होनी चाहिए। सीजीएल का जो प्री एग्जाम हुआ है, यहां से एक लेवल का आइडिया आता है एग्जाम का कि एग्जाम नॉर्मल लेवल का आ रहा है, बहुत इजी प्रकार की बातें आ रही हैं, कोई ऐसा नहीं है कि बहुत डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल, पेचीदा प्रकार के सवाल बन रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं है। प्रीवियस ईयर आपने अगर ठीक से काम कर रखा है, लास्ट ईयर के क्वेश्चंस पे ठीक से कमांड कर रखी है दोस्तों, आने वाले एग्जाम को आप और भी अच्छे प्रकार से परफॉर्म कर सकते हैं। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में दोस्तों हम मैथ्स के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर हैं और आने वाले एग्जाम के लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं, सेम उस प्रकार की चीजें देखने को मिलती हैं। तो आइए बेटा इन पेपर को शुरू करते हैं। एक बार सब बच्चे कमेंट करके इन्फॉर्म कर दीजिएगा, क्या आप तक मेरी आवाज ठीक से आ रही है, सब ऑडियो वीडियो फाइन चल रहा है बेटा, एक बार सब बच्चे बता दीजिए, फिर इस पेपर को शुरू करते हैं। और डेली आपके लिए एक एक पेपर बच्चों यूट्यूब पे चलता रहेगा। मैथ्स के पूरे 25 क्वेश्चंस आपको यहां करवाते रहेंगे बच्चों। रीजनिंग के सेशन की बात करोगे तो बच्चे स्पेशल क्लास अपनी चलती है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, आप सबके लिए 100% फ्री, इसका कोई चार्ज नहीं है बेटा, निशुल्क आपकी एक प्रकार से प्रैक्टिस बैच की क्लास है। प्रैक्टिस बैच में बच्चों आपको कहीं पैसा खर्च करने की नीड नहीं है। प्रैक्टिस बेटा आपकी फ्री में डेली सुबह 8 से लेकर 9 बजे तक अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर होती है। कल आपको जो पेपर करवाया जाएगा सुबह, वो एसएससी सीपीओ का पेपर करवाऊंगा जो नवंबर 2022 में हुआ है। बिल्कुल रिसेंट के पेपर, नए नए पेपर, नए नए सवाल जो आजकल पेपर में चल रहे हैं, उनका बच्चों कंप्लीट सॉल्यूशन आपको क्लास में मिलेगा। तो आप कल सुबह 8 बजे की इस क्लास को मैंडेटरी रूप से ज्वाइन कीजिएगा। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं आज की क्लास। और मैथ्स का बच्चों पहला सवाल आप सबके सामने ये रहा, कर दीजिए ट्राई। ज्योमेट्री का ये सवाल है और बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही आसान सा सवाल है। बड़ी ईमानदारी से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जब आप इन सवालों को सॉल्व करते हैं ना, तो बेटा इनकी थ्योरम को भी साथ साथ लिख लिया करो, ये थ्योरम्स आप नोट कर लिया करो। डायरेक्टली ये थ्योरम्स आपके पेपर में आपको यूज करने को मिल जाएंगी। इन थ्योरम का आपका रिवीजन होना मैंडेटरी है। सवाल क्या है, आइए शुरू करते हैं। इन द गिवन फिगर, दी गई आकृति में, आकृति एग्जामिनर ने आपको सवाल में बनाकर दी है, चिंता करने की बात नहीं है। Chord PQ and RS intersect each other at point L. देखो बेटा ये एक सर्किल था, इस सर्किल में आपके सामने दो कॉर्ड हैं। बेटा कॉर्ड का मतलब जानते हैं जीवा, दो आपको जीवाएं दी गई हैं, एक तो जीवा है ये PQ और एक जीवा है RS। ये दोनों बेटा जीवाओं के नाम दिए गए हैं। ये जीवा है PQ, ये जीवा है RS, ये इंटरसेक्ट करती हैं पॉइंट L पर। तो आप इस थ्योरम को ध्यान रखना कि अगर कभी किसी एक वृत्त में दो जीवाएं एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं बच्चे, तो P से लेकर L की दूरी और L से लेकर Q की दूरी बराबर होगा R से लेकर L की दूरी और L से लेकर S की दूरी, यानी PL गुणा LQ बराबर होगा RL into S L S. ये जो नियम है बच्चों, ये आपको समझना है, ये आपको पता होना चाहिए। सर ये नियम किस एंगल से बनाया? ये बच्चों ट्रायंगल के सिमिलरिटी के कंसेप्ट से आया है। ये ट्रायंगल के सिमिलरिटी के कंसेप्ट से दिया गया। ट्रायंगल की समरूपता, समरूपता से ये ट्रायंगल का नियम बनाया है, जिस नियम को आपने समझना है। प्यारे बच्चों PL और LQ, PL का मतलब है 9, LQ का मतलब है 4, RL का मतलब मुझे सवाल में ज्ञात करना है और LS का मतलब दिया हुआ है 6। तो कुल मिलाकर जानकारी ये है नौ चौका छत्तीस बटा छह, यानी छह सेंटीमीटर आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। प्रैक्टिस क्लास में बच्चों बेनिफिट आपको ये मिलता है कि आप इन चीजों को रिवाइज तो करते ही करते हैं, साथ में आपकी थ्योरम्स के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो एक कॉपी में बच्चों एक हेडिंग लगाकर ये थ्योरम भी आप लोग लिख लेना। ये थ्योरम भी आपको मैं बता रहा हूं बेटा कि कभी आप इस बात को समझें तो आपको ये बात पता होनी चाहिए। जैसे ये एक सर्किल आ गया, इसका केंद्र मैंने ओ मान लिया। अब दोस्तों इसमें देखो दो जीवाएं मैंने कुछ भी मान ली हैं, कहीं भी आप दो जीवाएं ऐसी बना दीजिए, ये लो मान लीजिए इसका नाम ए बी है, मान लीजिए इसका नाम सी डी है और ये पी पर इंटरसेक्ट करती है। तो थ्योरम क्या लिखोगे बेटा आप? थ्योरम लिखना सर ए पी गुणा पी बी।
बराबर होगा सीपी गुणा पीडी। ये वाली बात अपनी कॉपी में अवश्य लिख लीजिए। इनमें से कोई भी आपको मान दिए जाएं तो बाकी के मान चेक करने में दिक्कत नहीं आनी चाहिए। इसे प्रूव करना अगर चाहते हैं बेटा, इसे अगर आप साबित करना चाहते हैं तो साबित करने का नियम भी कोई मुश्किल काम नहीं है। आप इनको मिलाकर ऐसे, आप इनको मिलाकर ऐसे दो ट्रायंगल बना सकते हैं, दो ट्रायंगल। ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के सिमिलर होंगे, दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के समरूप होंगे, समरूप एक जैसे ट्रायंगल बनेंगे। सिमिलरिटी के कंसेप्ट से ये बात बनेगी। उम्मीद करता हूं नियम आपको समझ में आ गया होगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर दो पे। ये भी बच्चों ज्योमेट्री का ही सवाल दिया गया। आजकल एडवांस के सवाल पेपर में खूब आ रहे हैं और जो मैं ये पेपर करवा रहा हूं ना बेटा, ये रिसेंट के पेपर हैं। सीएचएसएल में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आप ये रूटीन में सेट कर लीजिए कि डेली इस क्लास को पढ़ना है। मैथ्स का आपका बहुत सारा काम इसी क्लास में से कवर हो जाएगा। बहुत सारी चीजें आपको यहीं मिल जाएंगी बेटा। साथ साथ में सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लेना बेटा, ताकि मैक्सिमम बच्चे इस क्लास में पार्टिसिपेट कर पाएं। क्वेश्चन क्या है? ट्रायंगल एक्स वाई जेड में एल एम और एल और एम भुजा एक्स वाई और एक्स जेड का मध्य बिंदु है। मध्य बिंदु है बच्चों, मिड पॉइंट थ्योरम है, मिड पॉइंट थ्योरम। तो आप जानते हैं आर रेखाखंड एल एम पर एक बिंदु है कि एल आर और आर एम एक अनुपात दो है। अगर एल आर की लंबाई तीन है तो वाई जेड का मान ज्ञात कीजिए। वाई जेड की वैल्यू ज्ञात करनी है। देखिए पेपर बहुत ज्यादा ऐसा क्रिटिकल या बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं बनता है। प्रीवियस ईयर की चीजों के बारे में निपुण जानकारी आपको बेटा होनी चाहिए। सुनिएगा, सवाल है बच्चों, ट्रायंगल है एक्स वाई जेड। आपने बोला एक्स वाई का मध्य बिंदु है एल, मध्य बिंदु का मतलब ये साइड एक है तो ये साइड भी एक है। एक्स जेड का मध्य बिंदु है बच्चों एम, यानी ये साइड एक है तो ये साइड भी एक है। तो प्यारे बच्चों अगर ये दोनों मिड पॉइंट को मिलाओगे ना तो ये जरूरी होता है कि एल एम जो बनेगा, एल एम लाइन बनेगी वो वाई जेड के पैरेलल बनेगी, इसके समांतर बनेगी। समांतर बनेगी तो मिड पॉइंट का थ्योरम भी काम आएगी। यानी आप इसमें यह कह सकते हो कि सर एक्स एल का रेशो एक्स वाई के साथ में, एक्स एम का रेशो एक्स जेड के साथ में और एल एम का रेशो वाई जेड के साथ में सेम रहेगा और ये रेशो एक बटा दो रहेगा। ये होती है बच्चों ट्रायंगल की समरूपता, ये होती है ट्रायंगल की समरूपता। ठीक है सर। अब, अब आपको एक कहानी और बता दी। वो एग्जामिनर कहता भाई कि एल एम पर एक बिंदु आर है, यहां एक पॉइंट are है और ऐसा है कि एल आर और आर एम एक अनुपात दो में है।
एक अनुपात दो में। आपको चुपके से यह बता दिया कि भाई एल आर तीन सेंटीमीटर है, भाई एल आर अगर तीन है तो आर एम आएगी छह, यानी एल एम की लंबाई पूरी पूछूंगा, अगर पूरे एल एम की लंबाई पूछूंगा तो ये आ जाएगी नौ सेंटीमीटर। अब चूंकि मिड पॉइंट थ्योरम की बात थी बच्चों, मिड पॉइंट थ्योरम में अगर ये वाली साइड अगर आपके सामने नौ है बेटा तो पूरी वाई जेड की लंबाई पूछेगा, ये जस्ट उसका दुगना बनेगा, वो नौ था तो ये अठारह बनेगा। 18 centimetre is the right answer. नियम का नाम क्या है बच्चों? नियम का नाम है जी mid point theorem. Mid point theorem में क्या होगा, अगर आप ट्रायंगल के दोनों भुजाओं के मध्य बिंदु मिलाओगे तो एल एम एक तो वाई जेड के बनेगी समांतर, एक तो बनेगी इसके समांतर पैरेलल, और एक वाई जेड जो होगा ये एल एम का दुगना होगा, इसका डबल होगा, या रिवर्स कह दीजिए कि एल एम जो बनेगा वाई जेड का हाफ बनेगा। ये बच्चों मिड पॉइंट थ्योरम होती है, एम पी टी बोलते हैं, M P T mid point theorem का कंसेप्ट है, ये आपको याद होना चाहिए। आसान है, ज्योमेट्री बहुत इजी है बच्चों। साथ साथ में ये सारी चीजें आपको बता रहा हूं मैं, थ्योरम को साबित करके भी बता रहा हूं, थ्योरम के मान भी आपको बता रहा हूं। तीन नंबर सवाल बच्चों ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है। एडवांस मैथ में बच्चों का एक अलग ही फोबिया होता है कि एडवांस मैथ हो नहीं पाती, कर नहीं पाती, ये नहीं होता, वो नहीं होता, जबकि एक्चुअल में देखा जाए ना तो इससे आसान चीज कोई होती नहीं है बच्चे। लिमिटेड थ्योरम पर बेस बातें होती हैं, फटाफट से इसका उत्तर भी ट्राई कर देना, किसी बच्चे को डाउट नहीं आना चाहिए बेटा। जितने बच्चे क्लास को पढ़ रहे हैं, जितने बच्चे साथ में पढ़ रहे हैं, सबका उत्तर आना चाहिए। एक एक बालक को अटेम्प्ट करना सवाल आना चाहिए। डायरेक्ट वैल्यू पुटिंग सवाल थे। कॉस एक्स माइनस वाई की वैल्यू है, ये सवाल में दी गई है अंडर रूट तीन बटा दो। तो आप कह सकते हैं sir cos x minus y है ना, ये एक्चुअल में कॉस तीस के बराबर है। रूट तीन बटा दो ये कॉस तीस का मान होता है बच्चे। तो आपने कहा सर मुझे पता लग गया x माइनस वाई की वैल्यू कितनी आएगी, तीस डिग्री। बहुत बढ़िया। X माइनस वाई की वैल्यू कितनी आएगी, थर्टी। X माइनस वाई की वैल्यू थर्टी डिग्री आनी चाहिए। अगला पॉइंट कह रहा है जी साइन x प्लस वाई ये एक बटा दो है, और साइन की लैंग्वेज में अगर एक बटा दो मान चाहिए तो जरूरी है ये साइन तीस का मान होता है बच्चे।
ये साइन तीस का मान होता है, this should be sine thirty, ये साइन थर्टी की वैल्यू आएगी। तो आपने कहा सर यहां से x प्लस वाई भी थर्टी आ गया, इसका मतलब ये हो गया कि x माइनस वाई किया तो भी तीस है, x प्लस वाई किया तो भी तीस है। जाहिर सी बात है बच्चों, x का मान आएगा थर्टी डिग्री और y का मान आएगा जीरो डिग्री। दोनों बातों को ध्यानपूर्वक समझिएगा। मैंने आपसे पूछा x का मान कितना आएगा, then x should be thirty and y should be zero degree. दोनों वैल्यू आपसे पूछ सकता है, x का मान भी ज्ञात करना आना चाहिए, y का मान भी ज्ञात करना आना चाहिए। त्रिकोणमिति के जो बेसिक वाले मान होते हैं, जैसे देखो साइन थीटा जीरो डिग्री पे आता है बच्चों जीरो, थर्टी डिग्री पे आता है एक बटा दो, पैंतालीस डिग्री पे आता है एक बटा अंडर रूट दो, साठ डिग्री पे आता है बच्चों अंडर रूट तीन बटा दो और नब्बे डिग्री पे आता है जीरो एक। ये आपको बेसिक मान है, याद होने चाहिए। पेपर में टेबल बनाने की नीड नहीं है, डायरेक्ट आपके दिमाग में छपे होने चाहिए। अगर मैं कॉस की बात करता हूं तो वहां से स्टार्ट कर लीजिए, एक अंडर रूट तीन बटा दो, एक बटा अंडर रूट दो, एक बटा दो और ये जीरो। अगर बेटा मैं टेन की बात करता हूं, टेन थीटा, तो साइन में कॉस का भाग दे लीजिए जीरो, एक बटा अंडर रूट तीन, एक, ये अंडर रूट तीन और ये इनडिफाइंड अपरिभाषित, इस मान को ज्ञात नहीं कर सकते। बाकी तुम्हें पता ही है, साइन को पलट दोगे कॉसेक आएगा, कॉस को पलट दोगे सेक आएगा, टेन को पलट दोगे कॉट आएगा। ये तो एक दूसरे के रिवर्स ऑर्डर में होते ही हैं। ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू आप सबको याद होनी चाहिए। उम्मीद करता हूं ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। सवाल नंबर तीन आपके सामने, चार माफ कीजिएगा, चार। पंद्रह आदमी एक काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, तो बीस आदमी इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? बेटा पंद्रह आदमी काम करने में दस दिन लगाते हैं, तो बीस आदमी इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? इन हाउ मेनी डेज, कितने दिन में can twenty man complete the work task? बीस आदमी कितने दिन में पूरा करेंगे? पेपर का पूछा हुआ सवाल है, आसान सवाल है। M one D one H one E one होता है वैसे तो, बटा में डब्ल्यू वन। फॉर्मूला है बच्चे M two D two H two बटा डब्ल्यू टू। तो एम वन का मतलब कितना है? एम वन बच्चों पंद्रह, डेज कितने लगाए? दस। अब तीस आदमी, बीस आदमी है, दिन कितने लगाएंगे? तो डी टू अगर ज्ञात करोगे तो पंद्रह गुणा दस बटा बीस ज्ञात करना है, एक जीरो काट दीजिए, सेवन पॉइंट फाइव डेज, साढ़े सात दिन आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। B is the right answer, B is the correct answer. B को आप चेक कर लीजिएगा, इससे आसान बात तो क्या ही बनेगी बेटा, इससे आसान जानकारी तो क्या ही बनेगी।
आ जाओ, एक और बड़े अच्छे सवाल की बात कर लेते हैं बेटा, एक और बड़े शानदार सवाल की बात कर लेते हैं। दुर्घटना से देर भली, आप इस बात को बिल्कुल ईमानदारी से खुद से ट्राई करना, वैल्यू एज्यूम करने का नीड नहीं है, फॉर्मूला आपको पुट करना आना चाहिए। तो जानकारियां दी गई हैं, इन जानकारियों को फॉर्मूले पे रखिएगा और फॉर्मूले पे पुट करते ही आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, सब लोग जुगाड़ कीजिएगा, उत्तर सबका आना चाहिए, उत्तर सबका आना चाहिए, किसी बच्चे के उत्तर में गलती नहीं होनी चाहिए, सबका उत्तर एकदम एक्यूरेट आना मैंडेटरी है। बताओ कितनी आसान चीज है। सुनो, देखिए ऐसा है, जो तुम्हें कंटेंट दिया गया उसको अपने पास में सेव रखो। A plus B plus C का मतलब आपको दिया हुआ है दो, ठीक है। एक बटा ए, एक बटा बी और एक बटा सी का मतलब दिया हुआ है जीरो। इस बात का बड़ा यूज है बच्चों, क्या यूज है सुनो, कि अगर मैं इनका एलसीएम लूंगा ए बी सी, तो यहां बनेगा B C plus A C plus A B बराबर हो गया जीरो। कहने का मतलब आपको शॉर्ट एंड स्वीट यहीं से पता लग जाना चाहिए कि A B plus B C plus C A ये वाली बात जीरो के बराबर है, ये वैल्यू जीरो के बराबर है बच्चों। ये मैंने एलसीएम लेके बनाया था, लेकिन बनाने का तरीका समझ में आ गया तो अगली बार तुम डायरेक्ट इसको A B plus B C plus C A को भी जीरो कह सकते हो। अच्छा, ए सी बराबर चार बटे बी है, बी का यहां गुणा कर दोगे तो ए बी सी की वैल्यू कितनी आ गई, चार। बच्चों ए बी सी की वैल्यू चार आ गई, ये भी तुमको सवाल में दिया गया, ये भी तुमको सवाल में दिया गया और ये भी तुमको सवाल में दिया गया। एक और जानकारी दी गई है, A cube plus B cube plus C cube ये 28 के बराबर है। तो प्यारे बच्चों आपको एक अलजेब्रा का बड़ा कॉमन सा फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है कि अगर दोस्तों अगर A cube plus B cube plus C cube minus three A B C कर दिया जाए तो ये होता है बच्चों A plus B plus C गुणा में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. ये अलजेब्रा का एक बड़ा कॉमन फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला आपको पेपर में लिखने की नीड नहीं है, ये आपके दिमाग में लिखा हुआ है तो भी काम चलेगा। फॉर्मूला है दोस्तों A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to A plus B plus C multiply A square B square C square minus A B B C C A. ये सेम फॉर्मूला आपको पेपर में याद होना चाहिए। वैल्यू पुट कर देते हैं। इस चीज का मान मुझे पता है, A cube B cube C cube का योग 28 है, ए बी सी का मतलब 4 था तो 4 गुणा 3 हो गया 12। A plus B plus C का मान मुझे याद है 2। A square plus B square plus C square मुझे सवाल में ज्ञात करना है, और माइनस माइनस तो बेटा पूरी बात जीरो के बराबर है, A B B C C A का जोड़ जीरो के बराबर है, खत्म। 28 में से 12 घटाओगे 16, और ये 2 इसके बटा में ले जाओ तो ये बन गया A square B square plus C square. प्यारे बच्चों ये बात देखो 8 के बराबर आ गई। 8 आपके इस सवाल का उत्तर है। 8 is the correct answer, 8 is the right answer. Direct फॉर्मूले को एज्यूम करके पुट करके सवाल ट्राई करना था। अलजेब्रा फॉर्मूला डिपेंड कहानी होती है, मेंसुरेशन में फॉर्मूले काम आते हैं, तो ये फॉर्मूले आपको याद होने जरूरी हैं, इनके बारे में समझ पैदा होनी जरूरी है। अगला सवाल देखो, एक कंपनी का बच्चों आपको प्रॉफिट का ग्राफ दिया हुआ है, प्रॉफिट का ये प्रतिशत लाभ है। प्रतिशत लाभ समझ रहे हो कि आपको कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ। जैसे 1996 में प्रॉफिट हुआ है 45% का, 97 में 55% का, 98 में 50% का, 99 में 65% का, 2000 में 75% का, 2001 में 65% का। तो हमें देखो ये नंबर तुम्हें अगर ठीक से दिखाई नहीं पड़ रहे हैं तो मैं देखो इस सवाल को जूम कर देता हूं। अब बताना, अब बात पल्ले पड़ रही है क्या? नहीं तो लिखकर बताऊं। ये है 1996, ये 97, ये 98, ये 99, ये 2000 और 2001। यहां प्रॉफिट हुआ है 45, यहां हुआ है 55, यहां हुआ है 50, यहां हुआ है 65, यहां हुआ है 75 और यहां हुआ है 65। ये लो। अब आपने ये पूछा कि सर बताइए कौन से टाइम में, कौन से फेज में कंपनी का प्रॉफिट सबसे तेज बढ़ा है। 98 से 99 में बेटा 50 से 65 हो गया, 50 से 65 हो गया मतलब 15 बढ़ गया। 15 का मतलब सर ये 30% बढ़ा है, 30%।
सत्तानवे से अट्ठानवे, बेटा ये पचपन का प्रॉफिट है, ये पचास का प्रॉफिट है, ये तो कमी आई है। 2000 से 2001 में 75 से पैंसठ कमी आई है। छियानवे से सत्तानवे, पैंतालीस से पचपन हो गया, यानी दस बटे पैंतालीस बढ़ा है, करीब करीब बीस परसेंट के आसपास बनेगा बेटा, ट्वेंटी परसेंट के आसपास बनेगा। तो सबसे ज्यादा प्रॉफिट जो आपने वृद्धि की है वो बच्चों ए वाले ऑप्शन में की है। ए वाला ऑप्शन मतलब 98 से 99 में 30% प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। ये प्रॉफिट को इंक्रीज करने का सवाल था। जानकारी बहुत आसान है बच्चों। सवाल नंबर सात आप सबके सामने है, पेपर का पूछा हुआ सवाल है, ओरिजिनल पेपर की बात है दोस्तों। एक शैक्षणिक सत्र में 2018-19 के लिए कविता की उसके स्कूल में उपस्थिति 216 दिन थी। उसकी उपस्थिति की गणना करने पर यह देखा गया कि उपस्थिति 90% थी, तो कार्य दिवस कितने थे? बेटा ये 90% स्कूल आई है और 216 दिन आई है, तो टोटल कितना होगा, 100% कितना होगा? तो 216 अगर 90 की वैल्यू है तो आपको 100 की वैल्यू ज्ञात करनी है, दैट्स ऑल. एक जीरो से एक जीरो खत्म, नौ दूनी अठारह, नौ चौक छत्तीस, दो सौ चालीस दिन होंगे बेटा। Two forty is the right answer. C आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए। C is the correct answer, C is the right answer. ये सवाल करना बच्चों, ये सवाल करना जी। टाइम, स्पीड और डिस्टेंस में ये एवरेज स्पीड का सवाल है। Average, this is a question of average speed. Average speed का मतलब होता है औसत चाल। औसत चाल तुम्हारी क्या रही, एवरेज स्पीड क्या रही, ये ज्ञात करना है। सब लोग ट्राई कर दीजिएगा, जानकारी बहुत आसान है। सबका उत्तर आना चाहिए, सबका आंसर बनना चाहिए, आंसर में किसी प्रकार का डाउट नहीं आएगा बच्चों। ऋचा ने ए से बी की यात्रा 15 किलोमीटर पर आवर की चाल से, बी से सी की यात्रा 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से और सी से डी की यात्रा 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से कवर की है। ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी है, तो ऋचा की औसत चाल क्या है? ऋचा की औसत चाल बताइए। सुनो बेटा, मैं ए से बी गया, मतलब मैं नहीं गया, ऋचा गई थी। 15 किलोमीटर पर आवर की चाल है। अगर बी से सी की बात करें तो ये कह रहे हैं जी 20 किलोमीटर पर आवर।
और सी से डी 30 किलोमीटर पर आवर। अब देखिए सवाल में एक विशेष बात बोली गई कि सर ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी है, मतलब तीनों जगह आपने समान दूरियां कवर की हैं। जब तीनों जगह पे आपने समान डिस्टेंस कवर की है तो समान डिस्टेंस कुछ मान लो। क्या माने हम बेटा, समान डिस्टेंस को मान लेते हैं 60 किलोमीटर। क्यों? 60 एक्चुअल में एलसीएम आता है बच्चों, 15 का, 20 का, 30 का एलसीएम कितना आएगा? 60 किलोमीटर। अब देखिएगा पहले 60 किलोमीटर 15 की स्पीड से टाइम लगेगा 4 घंटे, अगले 60 किलोमीटर 20 की स्पीड से टाइम लगेगा 3 घंटे, अगले 60 किलोमीटर 30 की स्पीड से टाइम लगेगा 2 घंटे। एवरेज स्पीड ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? स्पीड ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है कुल तय की गई दूरी बटा कुल लगा हुआ समय, total distance covered, total time taken. तो डिस्टेंस आपने कवर करी है बेटा 180 किलोमीटर, 60 60 60 तीन बार करिए और टाइम लगा 4 3 7 और 2 9 घंटे का, ये टोटल टाइम आ गया। 180 किलोमीटर जाने में आपको 9 घंटे लग गए, एवरेज टाइम निकल कर आ गया 20 किलोमीटर पर आवर स्पीड आ गई average. D is the correct answer. मैं आपको सिर्फ रैंडमली सवाल करके नहीं बता रहा हूं बेटा, मैं उसका पूरा मेथड बता रहा हूं आपको कि हमने ये सवाल को किस प्रकार में सॉल्व करना है। हम में से कई बच्चे ऐसे भी क्लास पढ़ रहे होंगे जिन्होंने अभी पूरा फाउंडेशन कोर्स पढ़ा नहीं है। तो बच्चे पूरा कोर्स नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, आप इन सवालों को तो साथ साथ एक बार हैंडल कर ही सकते हैं, इनका तो अटेम्प्ट, इनकी तो ट्राई बेटा आप लोग कर ही सकते हैं, इनमें आपको समस्या नहीं आएगी। एक और सवाल ट्राई कर दीजिए तुरंत फटाफट से, बताइए। एक मोटरसाइकिल को सत्तर हजार में बेचने पर राम को 25% का लाभ मिलता है, तो 30% का लाभ करने के लिए आपको ये मोटरसाइकिल कितने का बेचना पड़ेगा बेटा? 30% का लाभ करने के लिए कितने का बेचोगे? सुनिएगा, 25% का अगर आपको प्रॉफिट ज्ञात मिला तो मतलब आपने इसको बेचा है 125 का। थोड़ा डिटेल में कर लो, आप ये समझो बेटा, सीपी मान लो इसका 100 रुपए होता तो 25% के प्रॉफिट पर ये बाइक 125 रुपए की बिकती और 30 परसेंट के प्रॉफिट पर 30 परसेंट के प्रॉफिट पर 130 की बिकती। और अब ये आपका सवाल बन गया वैल्यू सिस्टम का। आपने देखा सर सत्तर हजार रुपए एक्चुअल में 125 की वैल्यू है, 130 की वैल्यू ज्ञात करनी है, 130 की वैल्यू। आप ये भी ज्ञात कर सकते हैं, उत्तर तेरह का मल्टीपल आएगा, तेरह पंजा पैंसठ सात नौ नहीं बनेगा, तेरह पंजा पैंसठ सात आठ अठहत्तर बन जाएगा, बाकी के ऑप्शन नहीं बन सकते बेटा, उत्तर वही बनेगा। चेक करना है सर कैसे, गुणा भाग कर लो, 125 से पांच बार काट लो, 125 से पांच भाग जाएगा, अगर मैं पांच बार दूंगा 625, 750, 750 में फिर छह बार जाएगा और फिर जीरो, फिर पांच से काटूंगा पांच एक सौ बारह, तो एक सौ बारह गुणा एक सौ तीस करेंगे, काट पीट के बाद वही है बहत्तर हजार, नहीं कुछ गलत कर दिया हमने, पच्चीस से काटा ना बेटा, मैंने पच्चीस से काटा है, अरे माफ कीजिएगा पच्चीस से काटा है भाई, दुर्घटना के लिए माफी है, पच्चीस से काटा है, पच्चीस दुना पचास, बीस, पच्चीस आठा दो सौ, बेटा ये अट्ठाईस सौ बार कटेगा, ये अट्ठाईस सौ बार कटेगा, फिर पांच से काटूंगा, पांच पांच पच्चीस, तीन छः पाँच सौ साठ, ये पाँच सौ साठ का गुणा कीजिए तेरह एक सौ तीस से, तब जाकर बहत्तर हजार आठ सौ आएगा। यूनिट डिजिट भी लगा सकते हो, छह तिया अठारह, लास्ट में आठ आना चाहिए नॉन जीरो वाला, तो इससे भी कर सकते हैं, इससे भी ज्ञात कर सकते हैं, एक ही बात है, उससे भी आपके सवाल का उत्तर बहत्तर हजार आठ सौ आएगा। तेरह का मल्टीपल ट्राई कर लो, यूं चेक कर लो, एक ही बात है, दोनों प्रकार के मेथड आपके लिए आसान है। दस नंबर सवाल आपके सामने है बच्चों। दस नंबर सवाल का तरीका तुम्हें पता है, दस नंबर सवाल के बारे में जानकारी आपको पता है, फटाफट से ट्राई कर दीजिए, उत्तर क्या बनेगा, दुर्घटना से देर भली। X माइनस दो वाई की वैल्यू कितनी है, तीन। हाँ ठीक है, वैल्यू पुट से भी कर सकते हैं सवाल। X माइनस दो वाई वैल्यू आ गई तीन, एक्स वाई की वैल्यू कितनी आ गई पांच। तो मान रख लो भाई, आप x की जगह पे पांच रख लो और y की जगह पे एक रख लो, तो पांच एकम पांच, और देखो पांच में से दो घटाओगे तीन, दोनों बातें हो गई सेटिस्फाइड। तो पांच का स्क्वायर हो गया पच्चीस, चार इक्कीस आपके सवाल का उत्तर बन गया। आसान है जी, वैल्यू पुटिंग से सवाल इजी बन जाएगा, वैल्यू को एज्यूम करना आना चाहिए। एक बच्चा ये भी सोच सकता है, सर मान लो एक पल के लिए मान लो मेरे को वैल्यू सिस्टम से वैल्यू पुट करने की बात नहीं बनी, तो उस केस में क्या होगा? देखिए उस केस में बेटा आपको इस पे एल्जेब्रिक फॉर्मूला जाना पड़ेगा। फॉर्मूला हमसे ये कहता है कि एक्स स्क्वायर माइनस चार वाई स्क्वायर मतलब होता है एक्स प्लस दो वाई एक्स माइनस दो वाई। इसका मतलब देखो a plus b a minus b का मतलब हो गया a square minus b square. इस चीज का तो मतलब पता है मुझे तीन है, अगर कोई इसका मतलब बता दे तो बात बन जाए। यहां से भी आइडिया पड़ गया, उत्तर तीन का मल्टीपल आएगा, उत्तर तीन का मल्टीपल आएगा, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, उत्तर यही बनेगा पक्का। अब इससे और कंफर्ट क्या हो सकता है भाई, चलो फिर भी कर लेते हैं। सर अगर मैं कभी x plus दो वाई का होल स्क्वायर पूछूं, इसे हम कह सकते हैं ना x माइनस दो वाई का होल स्क्वायर प्लस आठ एक्स वाई प्लस आठ एक्स वाई। ऐसा कैसे हुआ समझो भाई, अगर मैं इसका स्क्वायर करूंगा तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस चार वाई स्क्वायर प्लस चार एक्स वाई, यहां से एक्स स्क्वायर प्लस चार वाई स्क्वायर माइनस चार एक्स वाई प्लस आठ एक्स वाई, तो बात तो सेम आ जाएगी ना। ये डायरेक्ट अपन ने फॉर्मूला पुट कर दिया। इसका मान मुझे ज्ञात करना है, इस चीज का मान तीन का स्क्वायर नौ, आठ पांच चालीस, उनचास हो गया। यानी सर x प्लस दो वाई जो आएगा वो सात के बराबर आएगा, तो सात गुणा तीन करोगे इक्कीस। फॉर्मूले से भी साबित हो गया, वैल्यू पुटिंग करके भी बता दिया कैसे सवाल को हैंडल करना है। हर एक आर्ट आपको आनी चाहिए, हर एक कला आपको आनी चाहिए। वैल्यू सिस्टम हो जाए, वैसे तो बात के मजे ही नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको पूरा फॉर्मूला लगाना पड़ जाए तो वो भी लगाना आना चाहिए। आसान। चलिए दोस्तों एक मिनट की जानकारी मैं आपकी लूंगा। देखो आपके लिए बहुत आवश्यक सूचना है ये। सीएचएसएल का एग्जाम दोस्तों फरवरी मार्च में होगा। अभी दिसंबर के मिड में अपन आए हैं, हाफ दिसंबर, जनवरी फरवरी ढाई महीने का टाइम है। अगर इसमें बहुत बढ़िया प्रकार से आप तैयारी करते हैं बेटा, लगातार आप इसमें एफिशिएंसी शो करते हैं, तो आप इस एग्जाम को भी पास कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर सीएचएसएल, सीजीएल, सीपीओ सारे एग्जाम के लिए आपके डेडिकेट शानदार बैचेज चल रहे हैं।
एसएससी एग्जाम्स के लिए बच्चों अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हैं, तारीख 10 से लेकर 16 दिसंबर तक आपके लिए एक ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है। आप लोग Sumit Goyal Sir कोड का यूज़ करके अनअकैडमी प्लस पर ज्वाइन कीजिए और इन सारे बैचेस को आप बेहतरीन प्रकार से एक्सेस कर पाएंगे। टारगेट करते हुए आपका बैच आ रहा है सीएचएसएल का, 15 दिसंबर से ये बैच स्टार्ट होगा। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ में आप इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, ब्रह्मास्त्र बैच आपके स्पेशल मेंस के एग्जाम के लिए डिजाइन किया गया। कल से ये बैच स्टार्ट होगा और रीजनिंग की क्लास रहने वाली है इसमें शाम को चार से लेकर साढ़े पाँच बजे तक, in evening four to five thirty का बच्चों ये बैच रहेगा, जिसे आप रेगुलर बेस पे अटेंड कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, विजेता बैच एक और मेंस का बैच है, यानी अनअकैडमी प्लेटफॉर्म की खूबसूरती ये है कि आपने एक बैच को एक प्लेटफॉर्म पे सब्सक्राइब कर लिया तो आपके लिए सारे बैचेस मिल जाते हैं, सारे बैच आपको एक्सेस करने को मिल जाते हैं। बच्चों वन स्टॉप सॉल्यूशन आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप की टेस्ट सीरीज हैं, आने वाले एग्जाम के लिए अवेलेबल हैं। कॉम्पीट सीरीज का बच्चों आप लोग मतलब जानते हैं। कॉम्पीट सीरीज का अर्थ ये बच्चों आप इसमें live one to one battle की तरह अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, गेम की तरह, बड़े इंटरेस्टिंग तरीके में। नोट्स भी आपको एक बुक के फॉर्मेट में प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। आस्क ए डाउट का बच्चों फीचर आपको मिलता है, जिसमें आप सवालों के डाउट पूछ सकते हैं। किसी सवाल में डाउट आया, फोटो क्लिक करी, भेजा, वीडियो सोल्यूशन आप तक पहुंच गया। तो प्यारे बच्चों प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए आप लोग Sumit Goyal Sir कोड का यूज़ करें और आज ही अपनी बेहतरीन जर्नी को स्टार्ट करें। प्यारे बच्चों, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर मेरे रीजनिंग के, मैथ्स के सारे लाइव बैचेस चलते हैं, जिनको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। सवाल नंबर ग्यारह आपके सामने है बच्चों, सब बच्चे फटाफट से ट्राई कर दीजिएगा। कितना ये आसान सवाल था बताइए। टॉपिक का नाम क्या है सर? टॉपिक का नाम है सिंप्लीफिकेशन। टॉपिक का नाम बच्चों सिंप्लीफिकेशन, इसे बोलते हैं सरलीकरण। तो पहले छोटे वाले ब्रैकेट को सॉल्व करना, फिर मंझले वाले ब्रैकेट को, फिर बड़े वाले ब्रैकेट को, इन ब्रैकेट को सॉल्व करते ही सवाल को सॉल्व कीजिएगा। बोर्डमास का नियम हमेशा अप्लाई होगा। रीजनिंग में तो बोर्डमास के सवाल भर भर के आ रहे हैं आजकल। पच्चीस में से पांच छह क्वेश्चन बोर्डमास के दिए जा रहे हैं दोस्तों पेपर में।
सबका उत्तर आना चाहिए, एकदम ठीक आना चाहिए, उत्तर में गलती नहीं होनी चाहिए। सर ये लिखा हुआ है माइनस का पंद्रह प्लस का नाइन्टी डिवाइड, ये अंदर वाली बात को सॉल्व करना है ना। यहां से आते हैं सात या इक्कीस, तैतीस में से इक्कीस घटाओगे बारह, तैतीस में से इक्कीस घटाओगे बारह, तो ये दोस्तों एटी नाइन माइनस बहत्तर और बारह एटी फोर, मतलब पाँच हो गया, पाँच का भाग दोगे अठारह, माइनस पंद्रह प्लस का अठारह, तीन आंसर बन गया। बी को लॉक कर दीजिए, बी को ट्राई कर दीजिए, इससे इजी तो क्या ही बनेगा दोस्त। कर दो भाई सवाल सॉल्व जल्दी से। क्या बात है भाई, आंसर नहीं आया आपका अब तक। आपको ये पूछा गया था least value of cosec square theta plus twenty five sine square theta, इसका न्यूनतम मान क्या होगा। सुनिएगा ये बात मैं आपको लिख देता हूं बेटा कि minimum value of minimum value of a sine square theta plus b cosec square theta होती है दो रूट ए बी। ये मिनिमम वैल्यू का बच्चों फॉर्मूला मान सकते हैं आप, कंसेप्ट कह सकते हैं कि a sine square theta plus b cosec square theta होती है। सर ज्ञात कैसे करेंगे? मैं देखो कंपेयर कर लो, ए की जगह आपको दिख रहा है यहाँ पे 25 और बी की जगह आपको दिख रहा है 8, लगा दो फॉर्मूला, दो गुणा रूट के अंदर आ गया जी 25 गुणा 8, तो दो तो था ही, इससे पांच बाहर आएगा, चार दूनी आठ, दो बाहर आएगा, अंदर दो बच जाएगा, अंदर दो बच जाएगा बेटा। तो आपने कहा जी पांच दूनी दस दूनी बीस, ट्वेंटी रूट टू उत्तर बनेगा। है कोई ऑप्शन? डी रहा। चलो अगर कभी इसकी मिनिमम वैल्यू पूछे ना, तो मिनिमम वैल्यू का फॉर्मूला हमेशा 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 दो रूट ए बी होता है, टू रूट ए बी के इक्वल आएगा, दो रूट ए बी आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए। That's all.
अगला सवाल, एक आयत का विकर्ण डायगोनल 15 सेंटीमीटर का है। बच्चों एक आयत का तुम्हें विकर्ण दिया गया 15 सेंटीमीटर का और लंबाई दी गई है 12 सेंटीमीटर की। क्षेत्रफल ज्ञात करना है, क्षेत्रफल एरिया ज्ञात करना है, तुरंत ज्ञात कर दीजिएगा, किसी प्रकार में चिंता नहीं होनी चाहिए बेटा। इससे आसान सवाल की पेपर में क्या उम्मीद करोगे? एसएससी वालों ने ऑलरेडी इतने इजी इजी सवाल दिए हैं। सीएचएसएल, सीजीएल सारे एग्जाम के बच्चों लेवल की बात कर रहा हूं, चिंता करने की कोई बात नहीं है। ये मैंने एक विकर्ण मान लिया आपकी सुविधा के लिए, और यहां से देखो मैं इसका एक डायगोनल भी क्रिएट कर रहा हूं। ये लो बच्चे, विकर्ण की लंबाई है 15 सेंटीमीटर, लंबाई है 12 सेंटीमीटर। राइट एंगल ट्रायंगल बच्चों इससे बनेगा ये 9 सेंटीमीटर आएगा। क्यों आएगा भाई? राइट एंगल ट्रायंगल की थ्योरम बच्चे बच्चे को पता है। हाइपोटेनियस 15 है, ये बेस 12 है, तो ये कितना आएगा 9। भैया आपने ट्रिपलेट पढ़े होंगे 3 4 5, इसका 3 गुणा करूंगा तो 9 12 15 भी तो ट्रिपलेट है, 9 12 15 भी ट्रिपलेट होगा, 9 12 15 भी ट्रिपलेट है। तो आपने कहा एरिया ज्ञात करना है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो 12 गुणा 9 करोगे 108 सेंटीमीटर स्क्वायर बनेगा। 108 centimetre square is the correct answer. 108 आपके सवाल का उत्तर बनेगा और इससे ज़्यादा आसान कुछ हो नहीं सकता और इससे ज़्यादा कंफर्टेबल कुछ बात संभव नहीं है। तिरसठ सौ रुपये को एक्स वाई जेड के बीच में बांटा जाता है, रेशो दिया है एक्स और वाई का, वाई और जेड का, तो वाई के हिस्से में कितना है ये बताओ बेटा, सब बच्चे बताओ फटाफट से, वाई के हिस्से में कितना आया? हो गया होगा। देखिए एक्स और वाई का रेशो कितना है सेवन रेशो फाइव, वाई और जेड का रेशो कितना है फोर थ्री। पहला काम तो बच्चे हमें ये रेशो मर्ज करने पड़ेंगे। मर्ज करने का मतलब ये है, देखिए इसमें y पाँच दिख रहा है, इसमें y चार दिख रहा है। अब y तो बेचारा एक ही आदमी है, वो दो जगह पे आ रहा है, अलग अलग मान लेके आ रहा है, ये कोई बात थोड़ी है। इसको सेम कर देते हैं। तो आपने कहा सर इसका गुणा चार से कर लो, इसका गुणा पांच से कर लो, तो एक्स वाई जेड सात गुणा चार करोगे अट्ठाईस, चार गुणा पाँच करोगे बीस, पाँच तिया पंद्रह। आपने कहा जी हाँ सर। अब अपना वाई देखो बराबर हो गया। टोटल पैसा है तिरसठ सौ रुपया, ये टोटल की वैल्यू है अड़तालीस और पंद्रह तिरसठ। आपने कहा सर वाई का मान ज्ञात कर दो, वाई का मान हो गया बीस, तिरसठ से काटोगे सौ बार कटेगा, बीस गुणा सौ करोगे तो दो हजार आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। B is the correct answer, B is the right answer, B आपके सवाल का उत्तर बन गया। आसान है ना बेटा। देखो इसमें आप डेटा शायद ठीक से ना देख पाएं, फिर भी मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूं, शायद देखो अब देख पाओगे आप। थोड़ा हिंट मैं आपको दे देता हूं बेटा, ये जो लाइट कलर में लाइन है, लाइट कलर में ये नाइनटी सॉरी 2017 का डाटा है, और जो ये डार्क लाइन है डार्क कलर में ये 2018 का डाटा है, ये 2018 का डाटा है बच्चों। अब अपने को सवाल में कह रहा है कौन से एजुकेटर ने, कौन से टीचर ने सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट दिखाया है, इंप्रूवमेंट कह रहे बच्चों का इंप्रूवमेंट ज्यादा हो गया। पहला ऑप्शन है तनेजा जी। बेटा तनेजा जी ने तो अठानवे से सौ किया है, कोई बहुत इंप्रूवमेंट थोड़ी किया है। अठानवे बच्चे पास होते थे, अब सौ पास हो गए, तो बच्चों का इंप्रूवमेंट किया इसने तो। सक्सेना जी, इनके बच्चे अठहत्तर से सत्यासी, यानी करीब करीब दस परसेंट के आसपास का इंप्रूवमेंट किया है, दस परसेंट के आसपास का इंप्रूवमेंट किया है। डॉक्टर कालरा जी पिचासी से सत्तानवे, पिचासी से सत्तानवे का मतलब बेटा इन्होंने इंप्रूव कर दिया बारह, यानी करीब करीब पंद्रह परसेंट, करीब करीब पंद्रह परसेंट का इंप्रूवमेंट कर दिया। जोशी जी पिचासी से बानवे, यानी करीब करीब आठ परसेंट के आसपास। सबसे ज्यादा बढ़िया रिजल्ट आया कालरा जी का। कालरा जी मतलब सी उत्तर आना चाहिए। ये तो डेटा को देखकर ट्राई करना है बेटा, सवाल बड़े इजी बनते हैं, इनमें सीखने और सिखाने वाली बहुत मुश्किल बातें नहीं होती हैं। ट्रिग्नोमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री पर आसान है, है अलजेब्रा पर आसान है, सब कुछ इजी है बेटा, आप करते जाओ, सवाल आपसे बनते जाएंगे। आठ sine theta sorry cos theta plus sine theta Cos theta minus sine theta बराबर आठ है तो कॉट का मान ज्ञात कर दीजिए। कोपेंडो डिवेंडो के बारे में सुना है कभी? योगांतरानुपात के बारे में सुना है कि अगर a बटा b बराबर c बटा d होता है ना, तो आप इसे बच्चों a प्लस बी बटा a minus b c plus d upon c minus d के इक्वल भी कह सकते हैं। ऊपर में देखो इनको जोड़ूंगा तो क्या बनेगा, cos theta plus sine theta, फिर से नीचे वाला पार्ट जोड़ूंगा तो ये होगा cos theta minus sine theta. यहां cos theta plus sine theta minus करूंगा cos theta plus sine theta बराबर हो जाएगा आठ प्लस एक, आठ माइनस एक। योगांतरानुपात ट्राई कर दिया बेटा आपने। आपको पता है सर यहां से साइन से साइन कट गया, यहां कॉस से कॉस कट गया, ऊपर बनेगा टू कॉस थीटा बटा में आएगा टू साइन थीटा बराबर आएगा आठ और एक नौ, आठ में एक गया सात, दो से दो कैंसिल हो गया, ये बनेगा कॉट थीटा नौ बटा सात। सवाल का उत्तर बनेगा बच्चों आपके लिए ऑप्शन नंबर बी, बी आपके सवाल का राइट जवाब। आपको ना एक ही बात समझनी है, आपको एक ही बात पे फोकस करना है बच्चे, और वो है कि कोपेंडो डिवेंडो सवाल इजी बनेगा। हालांकि आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो भी दिक्कत नहीं है, तो भी रिजल्ट यही बनना है बच्चे। आप अलग अलग तरीके लगाओगे उत्तर नहीं बदलते, मेथड आप अलग अलग करके भी कर सकते हैं। साइन से डिवाइड कर लो, एक ही बात है भैया, साइन से डिवाइड करोगे ये कॉट प्लस एक कॉट माइनस एक बराबर आठ, फिर भी तिरछा गुणा करना पड़ेगा। बात तो वही है ना, कैसे मर्जी सवाल कर लो, तरीका एक ही है, मेथड एक ही है बच्चों। सवाल नंबर सेवनटीन, दस प्रतिशत की दर से कितने सालों में पैंतीस सौ की राशि पैंतालीस सौ रुपये हो जाएगी? पैंतीस सौ की राशि को पैंतालीस सौ रुपये करना है, दस परसेंट की रेट लगानी है बच्चों। हजार रुपये का ब्याज चाहिए। मोटा मोटा बात यह है कि मैंने तुमको अगर पैंतीस सौ रुपये ब्याज पर दिए ना, वापस मेरे को पैंतालीस सौ रुपये चाहिए। भैया अगर पैंतालीस सौ रुपये चाहिए, पैंतीस सौ रुपये ब्याज पर दे रहा हूं, पैंतालीस सौ रुपये लेने हैं तो हजार रुपये का ब्याज आना चाहिए। और एक साल में बच्चों दस परसेंट की रेट से ब्याज आएगा साढ़े तीन सौ, एक साल में साढ़े तीन सौ का ब्याज आएगा। बस इसे काउंट कर दीजिए, पांच से काटोगे तो बीस बटा सात आ गया, सात दूनी चौदह, दो सही छह बटा सात साल, two six by seven years आएगा। C is the right answer, C is the correct answer. आपके सवाल का उत्तर सी बनेगा। और इजी क्या होगा बेटा।
कॉट ए की वैल्यू के है तो साइन ए का मान बताइए। मान लीजिए ए एक न्यून कोण है, मान लीजिए ए एक न्यून कोण है बेटा, पैंतीस सौ रुपए का, अरे पैंतीस सौ रुपए का दस परसेंट की दर से एक साल में ब्याज साढ़े तीन सौ तो आएगा। दस परसेंट की रेट है तो एक साल में ब्याज साढ़े तीन सौ ही आएगा बेटा। पैंतीस सौ का दस परसेंट साढ़े तीन सौ होता है। कॉट ए बराबर के है तो साइन के का मान बताइए, साइन ए का मान बताइए, साइन ए की वैल्यू क्या बनेगी। बच्चे बच्चे को पता है ये बात तो बचपन से पढ़ते आए हैं सर। लाल बटे कक्का, या इंग्लिश में बोलते हैं पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। कई तरीके में ये जानकारियां आप लोग कह सकते हैं। प्यारे बच्चों, कॉट ए आपको सवाल में ये दिया हुआ है, कॉट ए ये के के बराबर है। ये वाला एंगल मैं ए मान रहा हूं, ए न्यून कोण है, ये लो। कॉट की वैल्यू होती है base upon perpendicular, base upon perpendicular ये आ गया, तो कर्ण इसमें आएगा वन प्लस के स्क्वायर। पाइथागोरस की थ्योरम पे मैंने कर्ण ज्ञात कर दिया। आपने पूछा सर साइन ए का मान बता दो, साइन ए का मान क्या होगा, लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, एक बटा वन प्लस के स्क्वायर। सवाल का उत्तर ए बनेगा। एक को लॉक कर दीजिए, कुछ और करने की नीड नहीं है। इतना छोटा सा काम आपको सवाल में खेलना आना चाहिए। इजी, आगे बढ़ते हैं। चलिए, ये है एक बढ़िया सवाल, हालांकि ऐसा कुछ मुश्किल नहीं है, सिर्फ तुम्हें कंफ्यूज करने की कोशिश की गई है। और मैं जानता हूं कि आप लोग बड़े अच्छे बच्चे हो, पढ़ाई बड़ी अच्छे से करते हो, तो कंफ्यूज आप लोग होंगे नहीं। 19 नंबर सवाल का उत्तर एक बार सब बच्चे ट्राई कर देना अपनी कॉपी में। जितने बालक सवाल देख रहे हैं सब लोग इसको ट्राई अवश्य करना, मैंडेटरी है बच्चों आपके लिए। बिंदु M 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले किसी वृत्त ABC के परिवर्त का केंद्र है, तो इस बात को एक बार चेक कीजिए ना। 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, देखो ये आपके सामने एक सर्किल है और ये उसका सेंटर मैंने मान लिया M, और ये एक ट्रायंगल का परिकेंद्र है, ट्रायंगल का एक सरकम सर्किल है, इसका मतलब इसके अंदर एक देखो ट्रायंगल है, परिवर्त का मतलब ये होता है कि तीनों एजेस, तीनों किनारे इस पर मौजूद हों। ये ट्रायंगल है एबीसी। ओके, बीसी का मान 24 है। देखो बेटा ये इस ट्रायंगल की तो भुजा है, लेकिन सर्किल के लिए काम कर रही है कोड का, सर्किल के लिए काम कर रही है जीवा का। मैंने आपको बोला कि बीसी की लंबाई 24 है, ओके, एमएल बीसी पर परपेंडिकुलर है। बच्चों ये एमएल है, ये परपेंडिकुलर है। किसी वृत्त में जीवा को अगर केंद्र से लंब बनाओगे, ये जीवा के दो इक्वल इक्वल पार्ट करता है, जीवा को दो समान भागों में तोड़ता है। ये इसकी रेडियस है बच्चों, रेडियस है, रेडियस का मान भी आपको दिया हुआ है पंद्रह। मैंने आपसे पूछा एमएल की लंबाई कितनी आएगी, नौ। बच्चों वही तीन चार पाँच का ट्रिपलेट है, अगर तीन गुणा करोगे ये नौ आएगा, ये बारह आएगा और ये पंद्रह बनेगा। सवाल का उत्तर बनना चाहिए नौ। एमएल की लंबाई आनी चाहिए नौ सेंटीमीटर। सी को कंफर्म कर दीजिए, सी को लॉक कर दीजिए, और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है बेटा। निम्न में से कौन सी संख्या इलेवन से डिविजिबल है? आपके सामने कुछ नंबर दिए गए हैं, इनमें से कौन सा नंबर बेटा इलेवन से डिविजिबल है? इलेवन से कौन सा नंबर डिवाइड है बताना है आपको। ग्यारह का मल्टीपल जानते हैं बच्चे? ग्यारह के मल्टीपल के बारे में जानकारी है ना? नौ और तीन बारह, बारह और नौ इक्कीस, और ये बनेगा बच्चों छः और तीन नौ, नौ और एक दस, इक्कीस और दस का डिफरेंस ग्यारह होता है, ये हो जाएगा बेटा नौ छः तीन तीन नौ एक। देखो यही नंबर इलेवन से कट जाएगा भाई। इवन प्लेस के डिजिट और सम प्लेस के डिजिट, इनका डिफरेंस देखो जीरो आ रहा है। जैसे मैं इनको जोड़ूंगा और इनको जोड़ूंगा तो नौ तीन बारह नौ इक्कीस, इनका जोड़ दस, इक्कीस और दस का डिफरेंस हो गया ग्यारह, नंबर ग्यारह से कटेगा। उम्मीद कर देखो आप इस आकृति को ठीक से बेटा देख पाएंगे, आप ये आकृति ठीक से समझ पाएंगे। थोड़े से मान अगर ठीक से लिखने हैं तो मैं इस बात की देखो कोशिश कर लेता हूं बेटा।
ये आना चाहिए 118 डिग्री। ये ओ दिया है, ये ए दिया है, ये बी दिया है, ये सी दिया है और ये डी दिया है। ये आपको सवाल दिया गया दोस्तों। मैंने पूछा ए सी डी, ये एंगल बताओ। प्यारे बच्चों, आपको सर्किल के बारे में कुछ बेसिक वाले नियम, बेसिक वाले रूल याद होंगे। देखिए थ्योरम्स के बारे में जानकारी समझना, क्या सवाल कह रहा है आपसे कि किसी भी सर्किल में केंद्र पर बनाया गया कोण, किसी जीवा द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण परिधि पर बनाए गए कोण का दुगना होता है। ये 118, तो ये एंगल कितना आ गया 50। और जब भी किसी सवाल में एक कोड, एक जीवा और एक स्पर्श रेखा बनाई जाए तो हमेशा बच्चों ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम काम आती है। ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम काम आती है। और ये थ्योरम आपसे क्या कह रही है कि अगर ये अंदर का एंगल 59 है तो ये बाहर का एंगल भी 59 आएगा। ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल आते हैं। ये बच्चों ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम होती है। 59 इस सवाल का उत्तर बनेगा। That's all. ये तो वही सवाल है, अरे भाई ये तो वही सवाल है, सुनिएगा। 1996 की बात कर रहा है, ये है 1996, प्रॉफिट हुआ है 45%। ये देखो इसमें आपको ये कह रहा है कि उस दिन इनकम अगर उस साल में 30 परसेंट खर्चा खर्चा अगर 30 करोड़ का था तो बताओ आय कितनी हुई बेटा? आय तो इसको 145% हुई होगी। भाई मैंने बिजनेस में अगर मान लो 30 करोड़ का सामान डाला, मेरे को 45% का प्रॉफिट हो गया, तो पैसा कितना आएगा? तो आप कहना सर 45 से काटोगे 43.5, इतने सीआर का मुझे इनकम हुई होगी और बाकी का प्रॉफिट हो गया, बाकी का प्रॉफिट हो गया बेटा। ये बताइए, एक बाइक का सूची मूल्य इसके क्रय मूल्य से 15% ज़्यादा है, इसे 20% की छूट पर बेचा जाता है, तो लाभ या हानि का परसेंटेज बताइए, कितने प्रॉफिट, कितने परसेंट का आपको लाभ हुआ या हानि हुई, क्या जानकारी हुई, इसके बारे में आपको बताना है दोस्तों।
एक बाइक का सूची मूल्य क्रय मूल्य से पंद्रह परसेंट ज्यादा है। सीपी अगर मान लो सौ रुपये है, सूची मूल्य होता है अंकित मूल्य है वो एक सौ पंद्रह बनेगा। अब जब डिस्काउंट कटेगा तो डिस्काउंट एमपी पर कटेगा बच्चों, मार्क प्राइस पर 20 परसेंट का डिस्काउंट काटेंगे, तेईस रुपए का डिस्काउंट काट कर ये आर्टिकल बेच देंगे बानवे रुपए का। सौ रुपए का सामान बानवे में बिकेगा दोस्तों, आठ परसेंट का लॉस हो जाएगा, आठ परसेंट का लॉस हो जाएगा। आप ये भी कर सकते हैं सीपी बटा MP, hundred minus D upon hundred plus P. क्रय मूल्य का मतलब सौ और ये एक सौ पंद्रह यानी बीस और तेईस बन गया। हंड्रेड माइनस डी यानी कि अस्सी और ये है हंड्रेड प्लस पी, पता नहीं क्या आएगा, बीस चौका अस्सी, तो आप कहना सर सौ प्लस बी आ रहा है बानवे, तो पी आ गया माइनस का एट। माइनस में आने का मतलब बच्चों ये लॉस को इंडिकेट कर रहा है, माइनस में आंसर आया इसका मतलब लॉस को इंडिकेट कर रहा है, आठ परसेंट का आपको लॉस हो जाएगा। ट्वेंटी फोर नंबर सवाल कीजिए फटाफट सब बच्चे, जितने बच्चे क्लास पढ़ रहे हैं सब ट्वेंटी फोर नंबर सवाल ट्राई कीजिएगा। मैं आपसे ट्वेंटी फोर नंबर सवाल का उत्तर जानना चाहता हूं। पच्चीस व्यक्तियों की औसत आयु बीस साल है, पच्चीस साल वाले सॉरी अट्ठाईस साल है, पच्चीस साल एज वाले पांच नए बंदे शामिल कर लिए तो बताओ क्या एवरेज होगा। अरे नहीं, ट्वेंटी फाइव परसेंट है, इनकी जो एवरेज एज है वो है अट्ठाईस साल, और पांच नए पर्सन आपने शामिल कर लिए जिनकी एवरेज एज है पच्चीस साल। देखिए मेरी बात सुनिएगा, एक तरीका तो ये होता है बेटा कि आप मल्टीप्लाई कर लो इनका, इनका मल्टीप्लाई करोगे सात सौ, इनका एक सौ पच्चीस, आठ सौ पच्चीस, आठ सौ पच्चीस में तीस का भाग दे लीजिएगा तो आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा सत्ताईस पॉइंट पाँच, आंसर आ जाएगा। पर डेविएशन क्या कहता है, सुनो मेरी बात। देखिए पच्चीस परसेंट थे अट्ठाईस एज वाले, अट्ठाईस तो उनका एवरेज आना चाहिए, लेकिन पांच आदमी भर्ती किए हैं पच्चीस किलो वाले। बच्चों एक बंदे की एज कम हो गई तीन साल, एक बंदे की एज तीन साल कम हो गई, पांच बंदों की एज में पंद्रह की कमी आ गई। ये कमी सारे लोगों में इक्वल इक्वल बांट दो तो आप कहना सर अट्ठाईस में से पॉइंट पाँच कम करना पड़ेगा, सत्ताईस पॉइंट पाँच ईयर आपके सवाल का उत्तर बनेगा। C is the right answer, C is the correct answer. वैसे भी आपको पता है बेटा कि उत्तर तो अट्ठाईस से कम आएगा, अट्ठाईस के पास ही आएगा, सत्ताईस पॉइंट पाँच ही होना चाहिए बस।
पच्चीसवां सवाल है बच्चों, इस पेपर का आखिरी सवाल है। लगातार पेपर आपके लिए चल रहे हैं डेली बच्चों, एक एक पेपर की बेहतरीन सी बात मैं आपको करवा रहा हूं। आज का पेपर अपना अंतिम दौर में है, फिर कल एक और बढ़िया सा पेपर सॉल्व करेंगे। ए और बी दो संख्याएं हैं, ए का दस परसेंट और बी का आठ परसेंट, ये बराबर आ रहा है। ए के बारह परसेंट और बी के सोलह परसेंट के योग का तीन बटा पांच है। ए के बारह परसेंट और बी के सोलह परसेंट के योग का तीन बटा पांच है। पांच से गुणा करोगे तो ए का आ गया बच्चों पचास परसेंट, बी का आएगा चालीस परसेंट, ए का बारह तिया छत्तीस परसेंट, बी का सोलह तिया अड़तालीस परसेंट। ये जानकारी बनेगी। छत्तीस यहां आएगा तो बनेगा ए का फोर्टीन परसेंट और वहां बनेगा बी का आठ परसेंट। परसेंट दोनों में काट दीजिए, दो से काटोगे सात ए बराबर चार बी। ए अनुपात बी ज्ञात करना है, चार अनुपात सात उत्तर बनेगा, बी को लॉक कर दीजिए। ये प्यारे दोस्तों एक और पेपर की जानकारी हो गई कंप्लीट। पूरे 25 सवाल बेटा आपके प्रीवियस ईयर के लगातार बेटा आपके लिए चलते रहेंगे। उम्मीद करता हूं इन दो सेशन जो आपने पढ़े इनकी सारी बातें आपके लिए समझ में आई होंगी बच्चों। कल एक और मिलेंगे बेहतरीन सेशन के साथ में। तो आज इतना ही बच्चों, बाकी बातें कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। सब ख्याल रखिए अपना, टेक केयर।